Hello friends, welcome back to my new video. तो ये देखिए मेरे हाथ में क्या है यहाँ पे। तो यहाँ पे मेरे पास है ये पुराना सा टी शर्ट जो मेरे हस्बैंड का है और ये गर्मियों में कई सारे जब इंसान ले लेता है फिर क्या होता है धीरे धीरे पहनते पहनते वो पुराने हो जाते हैं, या फिर खुद भी जो टी शर्ट पहनता हो वो पहनते पहनते क्या है कलर वगैरह उसका चला जाता है या फिर मन उब जाता है, इसलिए नहीं पहनते हैं। तो ऐसी टी शर्ट का हम आज यूज़ करके बहुत ही अच्छी सी चीज़ बनाएंगे जो हमारे घर में डेली के यूज़ में आए, ऐसी चीज़ बनाएंगे और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हो, टाइम भी कम लगे आपका और बहुत ही अच्छा ऐसा कुछ बन के आए। तो चलिए इसी तरह का मैं आज वीडियो लेके आई हूँ। वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरे जो भी नए मैं वीडियो डालूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। और फैमिली फेयर में, फ्रेंड में शेयर भी कीजिएगा, कमेंट भी प्यारा सा करके बताइए कि आप सबको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट किया जाए क्योंकि बहुत देर हो रही है।
तो यहाँ पे जो हमारी purani t-shirt जो भी है हमारे घर में, जितनी भी पुरानी है, फटी है, कोई भी टी शर्ट का हम यूज़ कर सकते हैं। बच्चे, बड़े, लेडीज़, जेंट्स, कोई भी टी शर्ट हमारे यहाँ हो तो हम ले लेंगे और तीन शेड में लेंगे, यानी तीन कलर में लेंगे, ताकि जो भी हम बना रहे हैं सुंदर बने, डिज़ाइनर पीस बने। और बहुत ही ज़्यादा इजी मैं बताऊंगी तरीका आप सबको, तो ध्यान से देखिएगा। और इसको सबसे पहले क्या करना है कि हमें सीधा पीस लेना है इसमें। इसके लिए सीधे पीस के लिए हम क्या करेंगे कि जो साइड के आस्तीन है उसे हम कटिंग करके हटा देंगे। अगर आपकी टी शर्ट फुल आस्तीन की है तो आस्तीन से भी हम पीसेस कटिंग करके निकाल सकते हैं, पर इसे मैं इस तरह से देखिए मैं कटिंग करके पहले मोटा मोटा वाला सिलाई वाले जो हिस्से है उसे मैं कटिंग करके निकाल लूँ। इसके बाद से मैं देखती हूँ, मैं बताती हूँ कि आगे क्या करना है। पहले तो मैं इसको मेज़रमेंट में बताती हूँ। मैं इसे तीन तीन इंच पे इस तरह से निशान लगाऊंगी। यहाँ पे तीन तीन इंच पे मैंने पूरे टी शर्ट पे निशान लगा लिए और ये आगे और पीछे दोनों साइड का है। इसमें अभी मैंने कटिंग करके हटाया नहीं है। इसके बाद से हम क्या करेंगे, इस पर इस तरह से कटिंग करके मैंने सोचा कि मैं इसे हाथ से ही फाड़ दूंगी ताकि ज़्यादा ही इजी रहे। पर हुआ ये कि टी शर्ट हाथ से नहीं फटा, वो कहीं और ही फट के जा रहा था, क्योंकि नॉर्मल कपड़े हाथ से फट जाते हैं पर ये इसका कपड़ा दूसरा होता है इसलिए नहीं फटा था। फिर मैंने इसको क्या किया, मैंने इस तरह से फिर से निशान लगाया ऊपर तक इस निशान को, और फिर मैं इसको कटिंग करूँगी।
थोड़ा सा कटिंग में टाइम लगा था, मिनिमम दस मिनट मान के चलिए, इतने सारे t-shirt थे, क्योंकि मेरे पास तीन चार कलर के ये t-shirt थे और दो मैंने इसमें और t-shirt you डाले, तब जाके ये जो भी मैंने बनाया है वो कंप्लीट हुआ। इसके बाद से इस तरह से मैंने कटिंग करके लिया। तो इस तरह से पहले कटिंग कर लें, फिर आगे बताते हैं आगे क्या करना है। तो सारे t-shirt जितने भी हमारे पास है, मैंने इसको इसी तरह से, इसी मेथड से ही इसको कटिंग करके हटा लिया। तो इतना तो मैंने इसको ब्लैक वाले को कर लिया और इसके बाद में बताती हूँ कि आगे क्या करना है। इसके बाद से ये तीनों t-shirt का भी मैं कटिंग कर लूँगी। और ये देखिए, ये मैंने सारे t-shirt का कटिंग कर लिया। कुछ रेड है, कुछ वाइट है, येलो है, ब्लू है, ब्लैक है। अब क्या करेंगे, एक एक पीस को हम ले करके इस तरह से जब खींचेंगे तो ये इस तरह से कुछ राउंड राउंड शेप में बनते जाएगा। इसको थोड़ा सा हमें गोल शेप देना है। तो t-shirt का कपड़ा होजरी का होता है, जिसकी वजह से ये इसको खींचने से ये राउंड शेप में हो जाता है। अब देखिए, तीन कपड़े हमने तीन शेड में इस तरह से खींच के लंबा कर लिया है और इसको क्या करेंगे, बराबर करके और ऊपर से हम एक गांठ लगा देंगे। नॉर्मली सीधी सी गांठ लगानी है और ऊपर का थोड़ा सा हमारा जो कपड़ा है ऊपर से बचा हुआ होना चाहिए। इस तरह से चार अंगुल हम ऊपर की तरफ से छोड़ेंगे। और इस देखिए, मैं पास से दिखाती हूँ आप सबको। और फिर इसके बाद से जब ये हो जाएगा तब इसको क्या करेंगे, नॉर्मल जो हम चोटी बनाते हैं अपने बाल में, वैसे ही चोटी हमें बनानी है। बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है, सिर्फ चोटी चोटी ही बनाते जाने और बहुत ही ज़्यादा मज़ा भी आता है इसको बनाने में, क्योंकि चोटी बनाना बहुत मुझे ज़्यादा पसंद है और ज़ाहिर सी बात है सबको ही पसंद होती है चोटी बनाना। बस चोटी चोटी इसी तरह से बनाते जाएंगे। अगर आपके घर में कोई और भी है साथ में तो बहुत जल्दी ही बन के तैयार हो जाएगा, क्योंकि सबको आप गांठ लगा के एक एक पकड़ा दीजिए, सबके सब इसको बनाते जाएंगे तो और भी जल्दी आपका बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने तैयार कर ली। और कितनी बड़ी ये चोटी करनी है इसका मेज़रमेंट भी बताऊंगी। और सबसे पहले देखिए, यहाँ पे मेरा ब्लैक वाला घट गया था, तो इसको मैं सिलाई नहीं करूँगी। यहीं से जिस तरह से चोटी में हम परांदा वगैरह डालते हैं या फिर अलग से बाल लगाते हैं तो ज्वाइंट कर देते हैं, उसी तरह से हमें इसमें भी उसी तरह से ज्वाइंट करना है, कोई सिलाई वगैरह की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद से देखिए मैं लंबाई बताती हूँ कितना लंबा मैंने बनाया था इसको। तो आप अपने हिसाब से लंबा चौड़ा कर सकते हैं। देखिए ये है ट्वेंटी फोर इंच और इसको मैं ट्वेंटी फोर इंच जब हो जाएगा फिर मैं क्या करूँगी, इसे बनाना मैं बंद कर दूँगी। और लास्ट में भी मैं देखिए यहाँ पे ट्वेंटी फाइव मैंने ट्वेंटी फोर था, मैंने ट्वेंटी फाइव कर लिया और इसके बाद से मैं लास्ट में यहीं पे एक और गांठ लगा दूँगी।
तो मुझे इतना ही ट्वेंटी फाइव इंच के ही और भी पीसेस बनाने थे और मैं इतना चार उंगुल कपड़ा छोड़ते हुए फिर मैंने कटिंग कर दिया एक्स्ट्रा जो मेरा कपड़ा था वो मैंने कटिंग कर दिया। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा था कि क्योंकि इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो बहुत ज़्यादा सुंदर था, बहुत सुंदर दिख रहा था। जो भी बन के आएगा बहुत ज़्यादा सुंदर बनेगा। और फिर मैं बनाने में जुट गई थी, थोड़ा टाइम लगा था दस पंद्रह मिनट, पर ये फटाफट से बन के रेडी हो गया। देख भी सकते हैं कि मैंने इसे फटाफट से बना लिया था। तो सारे पीसेस मेरे टोटल कितने हैं मैं बताती हूँ आप सबको। और अगर आप मेरे इससे पहले चैनल पे अगर मुझे नहीं देख रहे हो तो उस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि मेरे चैनल पे बहुत सी ऐसी नई नई चीज़ें देखने को आप सबको मिलेंगी जो आप फ्री ऑफ कॉस्ट बना सकते हैं अपने घर में अपने हाथों से। तो ये देखिए बातों ही बातों में मैंने बहुत सारे पीसेस मैंने बना के रेडी कर लिए। और ये देखिए इसमें थोड़ा सा मुझे मेरे, मेरा कलर चेंज हो गया था क्योंकि मेरा रेड कलर ख़त्म हो गया, तो मैंने यहाँ पर पिंक कलर का मेरे पास टी शर्ट थी उसको मैंने लिया और इस तरह से मैंने सारे पीसेस यहाँ पर रेडी कर लिए। टोटल कितने पीसेस है तो टोटल मैंने बनाया था अठारह पीस। आप इससे ज़्यादा भी बना सकते हैं, यानी जो चीज़ भी हम बना रहे हैं, चटाई इसकी बना रहे हैं तो वो इससे ज़्यादा चौड़ा भी बना सकते हैं, जितना बड़ा आपको चाहिए। पूजा वगैरह में बैठना है तो आप इससे बड़ा भी बना सकते हैं, या फिर अगर आपको floor mat बनाना है तो आप अपने हिसाब से बनाइए, छोटा बड़ा जितना भी चाहिए आपको, लंबा और चौड़ा। तो मैंने अठारह पीस का बनाया, आप चाहे तो बीस पीस का बना सकते हैं, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, चाहे जितने पीसेस की, चाहे जितने आपके पास t-shirt है आप उतने ही t-shirt का बना सकते हैं। बहुत ही बिग साइज़ में ये बन के तैयार हो सकता है। तो इस तरह से देखिए मैं किस तरह से इसको अरेंज कर रही हूँ। तो जो सीधी वाली चोटी है उसको मैं नीचे की तरफ से करूँगी और जो उल्टी वाली चोटी है उसे मैं ऊपर की तरफ से करूँगी, क्योंकि हमें ऊपर सीधा वाला पल्ला नीचे करना है। तो सीधा चोटी हम नीचे की तरफ करेंगे ताकि अच्छी फिनिशिंग आए। तो पहले तो मैं इसे इस तरह से अरेंज करके देख रही थी कि क्योंकि दो शेड मेरा हो गया था, एक पिंक हो गया था, एक रेड हो गया था। तो रेड में एक साइड कर रही हूँ, पिंक में एक साइड कर रही हूँ, पिंक वाइट और रेड और येलो था मैं एक साइड कर रही हूँ। तो इस तरह से देखिए मेरा इतना लंबा हुआ है, पच्चीस इंच का लंबाई है और करीब इसकी बीस इंच इसकी चौड़ाई है। तो ये मेरा अठारह पीस है यहाँ पे बन के रेडी। तो मैं अब बताती हूँ क्या करना है। इसे हम क्या करेंगे, उल्टे साइड से ही सुई ले लेंगे बड़ी वाली और इसको इस तरह से सिलते जाएंगे। तो सिर्फ हमें पीछे की तरफ से सिलना है, आगे की तरफ से नहीं दिखना चाहिए बिल्कुल। इस तरह से हम दो दो पीस इस तरह से रेडी कर लेंगे, पहले दो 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 करके, फिर दो दो जब हो जाएंगे तो मैं बताती हूँ आगे क्या करना है। दो दो पीस मैंने रेडी करते जाऊँगी और साइड में रखते जाऊँगी। तो चलिए पहले इतना कर ले, फिर बताते हैं आगे क्या करना है।
तो यहाँ पे देखिए मैंने दो दो पीस इस तरह से रेडी कर लिए हैं सारे। ये देखिए सारे दो दो पीस ज्वाइंट हो गए हैं। अब क्या करना है कि दो दो को हम एक साथ ज्वाइंट करेंगे तो ये चार चार पीस होते जाएगा। तो दो दो पीस जो ज्वाइंट हुए उनको हम एक साथ ज्वाइंट करते जाएंगे, दो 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 फिर से ज्वाइंट कर देंगे। तो ये देखिए चार चार पीस का अब हो गया है। अब ये चार चार पीस का हुआ है। अब ये क्या करेंगे, चार चार पीस को फिर से एक साथ हम ज्वाइंट कर देंगे। तो फिर क्या होगा, चार चार पीस जब एक साथ ज्वाइंट हो जाएगा तो थोड़ा सा चौड़ा ये और हो जाएगा। तो एक साथ हम नहीं करेंगे, इस तरह से जब करेंगे तो हमें सिलने में बहुत आसानी रहता है। अब देखिए आधा आधा बढ़ चुका है, यानी चार चार को भी हमने ज्वाइंट कर लिया तो दो पार्ट में ये हो गया। अब ये बीच वाला हिस्सा भी हम इस, इसको ज्वाइंट कर लेंगे। अब यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत मुझे हो रही थी क्योंकि जब ये पतला था तो सिलने में थोड़ा आसानी हो रहा था, लेकिन जब ये चौड़ा हो गया है तब थोड़ा सिलने में इसे दिक्कत हो रहा था। तो ये देखिए इसका फाइनल लुक बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही सुंदर सा mat बन के तैयार हुआ है। आप चाहे तो इसका बिग साइज़ भी बना सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट अपने घर में। बहुत ही सुंदर बन के तैयार हो, बहुत ज़्यादा थिक है और पानी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा अगर आप इसे बाथरूम के दरवाजे पे रखेंगे। तो आप सबको आज का मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye bye, see you again, Radhe Radhe.